Hello dear student, welcome back. इस विडियो में आपको पढ़ाने वाला हूं मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार के बारे में, और इसे भारत शासन अधिनियम 1919 भी कहा जाता है। तो इसी के बारे में मैं आपको इस विडियो में पढ़ाने वाला हूं, क्योंकि बहुत सारे आपके कमेंट आ रहे थे और आप लोगों ने जैसे डिमांड की उसी के आधार पर मैं ये विडियो लाया हूं। तो आज पढ़ेंगे हम भारत शासन अधिनियम 1919। अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहां से जाकर इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए इस विडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं भारत शासन अधिनियम 1919। विडियो की शुरुआत यहां से करेंगे, मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम। मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम, जिसे भारत शासन अधिनियम 1919 भी कहा जाता है, और मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार इसे इसलिए कहा जाता है कि जब यह कानून बना था तो उस समय भारत के सचिव लॉर्ड मॉन्टेग्यू थे तथा लॉर्ड चेम्सफोर्ड भारत के वायसराय थे, इसीलिए इस कानून को मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम कहा जाता है। तो यहाँ पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर कहा गया है कि भारत शासन अधिनियम या फिर मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम, बात एक ही है, तो अलग-अलग यहाँ पर शब्द हो गए हैं, लेकिन इनका मतलब एक ही है। तो यहाँ पे ये मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार क्यों कहा गया है इसको? देखिए यहाँ पर इसलिए कहा गया है कि उस समय जो भारत के सचिव थे लॉर्ड मॉन्टेग्यू और जो वायसराय थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड, तो इसीलिए इसको मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम कहा जाता है। दरअसल मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम की शुरुआत 20 अगस्त 1917 से हुई थी, क्योंकि इस दिन भारत सचिव लॉर्ड मॉन्टेग्यू ने ब्रिटिश संसद में एक घोषणा की और इस घोषणा में कहा था कि भारत में एक ऐसे शासन को स्थापित किया जाए जो विश्वसनीय और उत्तरदायी हो। तो आपको यहाँ पे याद रखना है 20 अगस्त 1917, क्योंकि इस दिन क्या हुआ था कि ब्रिटिश संसद में एक घोषणा की थी, और ये घोषणा किसने की थी? भारत के उस समय के जो सचिव थे लॉर्ड मॉन्टेग्यू ने की थी। इस घोषणा के बाद लॉर्ड मॉन्टेग्यू नवंबर 1917 में भारत गए और वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड के साथ मिलकर भारत का दौरा किया तथा एक रिपोर्ट तैयार की। लॉर्ड मॉन्टेग्यू ने इस रिपोर्ट को 8 जुलाई 1918 को प्रकाशित किया और इसी रिपोर्ट को मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ पे थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे नवंबर 1917 में जो भारत के सचिव थे लॉर्ड मॉन्टेग्यू, वो भारत आए और यहाँ के वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड के साथ मिलकर उन्होंने भारत का दौरा किया और एक रिपोर्ट तैयार की, और इस रिपोर्ट को 8 जुलाई 1918 को उन्होंने प्रकाशित किया और इसी रिपोर्ट को मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है। तो देखो अभी ये रिपोर्ट है, तो चलिए इसके बारे में भी देख लेते हैं।
Montagu-Chelmsford सुधार रिपोर्ट के प्रमुख तथ्य। देखिए, अभी ये रिपोर्ट है, अधिनियम नहीं है ये, तो अधिनियम की आगे चर्चा करूंगा, अभी रिपोर्ट के बारे में देख लेते हैं यहाँ पे। नंबर एक, स्थानीय संस्थाओं पर जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों का ही नियंत्रण हो। नंबर दो, भारत के प्रांतों में ऐसी सरकार स्थापित की जाए जो विश्वसनीय और उत्तरदायी हो। नंबर तीन, केंद्रीय विधान परिषद का विस्तार किया जाए। नंबर चार, भारत सचिव की शक्तियों को कम किया जाए ताकि भारत सरकार अच्छे से काम कर सके। नंबर पांच, अल्पसंख्यकों को अलग प्रतिनिधित्व प्रदान किया जाए। तो ये है इस रिपोर्ट के प्रमुख तथ्य। अभी ये रिपोर्ट है और अधिनियम के बारे में थोड़ा आगे चर्चा करेंगे। मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार रिपोर्ट के आधार पर ही 1919 में ब्रिटिश संसद के द्वारा एक विधेयक पारित किया गया, जिस पर 23 दिसंबर 1919 को ब्रिटिश राजा ने हस्ताक्षर किए। हस्ताक्षर के बाद यह कानून बन गया और इसे ही भारत शासन अधिनियम 1919 कहा जाता है। तो देखो, यहां पर आपको याद रखना है 23 दिसंबर 1919 को ब्रिटिश के जो राजा थे उन्होंने इसमें हस्ताक्षर किए थे और ये भारत शासन अधिनियम 1919 के नाम से जाना गया था। अब करते हैं भारत शासन अधिनियम 1919 के प्रमुख प्रावधान, या फिर ऐसे कह सकते हो मांटेग्यू-चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम 1919 के प्रमुख प्रावधान। तो चलिए देख लेते हैं इसमें। नंबर एक, केंद्र में द्विसदनीय विधायिका की स्थापना केंद्रीय विधान परिषद और केंद्रीय विधानसभा के नाम से की गई। नंबर दो, प्रांतों में द्वैत शासन की व्यवस्था लागू की गई। द्वैत शासन का मतलब है दोहरा शासन। नंबर तीन, लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। नंबर चार, भारत में पहली बार कुछ विशेष महिलाओं को वोट देने का अधिकार प्रदान किया गया था। जैसा कि आज भारत की सभी महिलाओं को वोट देने का अधिकार है, लेकिन यहाँ पर कुछ विशेष महिलाओं को ही वोट देने का अधिकार प्रदान किया गया था। नंबर पांच, केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया गया। नंबर छह, भारत शासन अधिनियम 1919 को अंतिम रूप से 1921 में लागू किया गया था। देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगा कि जितने मैंने हाईलाइट किए हुए हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर वीडियो एक बार समझ में नहीं आया है तो आप इसको दोबारा देख सकते हैं। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसकी अगर PDF चाहिए तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहां से जाकर इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हो।